हेलो फ्रेंड्स, 24 March 2023 के current affairs का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में स्टारबक्स के सीईओ कौन बने हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों हाल ही में स्टारबक्स के नए सीईओ बने हैं लक्ष्मण नरसिम्हन। तो भारतीय मूल के हैं लक्ष्मण नरसिम्हन, तो वो अब स्टारबक्स के नए सीईओ बन गए हैं और उन्होंने ये पद जो है ग्रहण भी कर लिया है। दोस्तों स्टारबक्स क्या है? तो यह एक इंटरनेशनल कॉफी और कॉफी हाउस कंपनी है जिसकी स्थापना 30 March 1971 को हुई थी। दोस्तों ये जो स्टारबक्स है अमेरिका की कंपनी है, तो इसका मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं मेलोडी हडसन। तो ये इंपॉर्टेंट जानकारी है स्टारबक्स के बारे में। चलिए दोस्तों दुनिया की जो प्रमुख कंपनी है उनमें सीईओ कौन है, तो आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? सत्य नाडेला। ट्विटर के सीईओ कौन है? एलन मस्क। दोस्तों एडोबी के सीईओ कौन है? शांतनु नारायण। आईबीएम के सीईओ कौन है? अरविंद कृष्णा। फेसबुक के सीईओ कौन है? मार्क जुकरबर्ग। इसके अलावा दोस्तों अमेजन के सीईओ कौन है? एंडी जैसी है। गूगल एंड अल्फाबेट के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई है। और यूट्यूब के सीईओ कौन है? नील मोहन। दोस्तों आपने ये लिस्ट देखी होगी और इसमें एक बात आपने नोट की होगी कि जितनी भी मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपनी है पूरी दुनिया की, उनके सभी के सीईओ कौन है? भारतीय मूल के लोग हैं। तो दोस्तों ये भी हमारे लिए एक प्राउड मूवमेंट है। अगर आप दोस्तों Studykar पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन भी दबाइएगा। और आज हम 24 March 2023 का current affairs डिस्कस कर रहे हैं। हमारे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं उन पर भी आप हमें फॉलो कर लें, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या SSC बैंकिंग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए जो मॉक टेस्ट हैं हमारे ऐप पर उपलब्ध है। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और ये जो मॉक टेस्ट है हिंदी अंग्रेजी दोनों माध्यम में है, तो आप इन्हें ज्वाइन जरूर करिएगा। और दोस्तों अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो मेरा कूपन कोड यूज करिएगा पी एस हंड्रेड, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप daily current affairs का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो पीडीएफ मिलेगा ऐप पर, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया है? तो दोस्तों बॉम्बे जयश्री को अभी हाल ही में संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है। तो प्रसिद्ध कर्नाटक की गायिका हैं कौन? बॉम्बे जयश्री। तो उन्हें दोस्तों संगीत अकादमी के द्वारा 2023 के संगीत कलानिधि पुरस्कार के लिए चुना गया है। उन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। दोस्तों जयश्री वर्तमान में कर्नाटक के जो संगीतकार हैं उनमें सबसे आगे दिखाई देती हैं। संगीत कलानिधि पुरस्कार की बात करें तो यह कर्नाटक संगीत के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान माना जाता है। यह 1942 में स्थापित किया गया था और दोस्तों 1942 में यह निर्णय लिया गया कि संगीतकार को संगीत कलानिधि की उपाधि से सम्मानित किया जाएगा। तो दोस्तों बॉम्बे जयश्री को कौन सा पुरस्कार दिया गया है? संगीत कलानिधि पुरस्कार। तो दोस्तों ये पॉइंट भी आपको नोट करना है। अगला क्वेश्चन है, रायबरेली में किसके नाम पर हॉकी स्टेडियम बनाया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों अभी हाल ही में हॉकी स्टार रानी रामपाल के नाम पर एक हॉकी स्टेडियम बनाया गया है। तो एमसीएफ रायबरेली ने हॉकी स्टेडियम का नाम बदल करके रानी की गर्ल्स हॉकी टर्फ कर दिया है। दोस्तों रानी ने इस साल की शुरुआत में साउथ अफ्रीका के दौरे के दौरान भारतीय टीम में वापसी की है। जो रानी रामपाल हैं दोस्तों, भारतीय हॉकी टीम की कप्तान हैं और वो काफी दिनों से टीम से बाहर चल रही थी, कुछ चोटें वगैरह आई थी, लेकिन उन्होंने दोस्तों इस साल की शुरुआत की है साउथ अफ्रीका के दौरे से, तो अब वो फिर से वापस आ गई हैं हॉकी में। यहां पर बात आई है दोस्तों नाम बदलने की, तो अभी हाल ही में मुगल गार्डन का नाम अमृत उद्यान किया गया है। मुंडेरा बाजार जो कि गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है उसका नाम चोरी चोरा किया गया है। तेलिया अफगान जो कि देवरिया उत्तर प्रदेश में है इसका नाम तेलिया शुक्ला किया गया है। इसके अलावा इस्लाम नगर जो कि भोपाल में है इसका नाम जगदीशपुर किया गया है। तो ये है अभी हाल ही में बदले हुए नाम, इनको आप नोट कर लें दोस्तों, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस जो है हर साल 21 मार्च को मनाया जाता है। तो विश्व डाउन सिंड्रोम 21 मार्च को मनाया जाता है और इसका उद्देश्य होता है डाउन सिंड्रोम के बारे में लोगों में जागरूकता बढ़ाना और इसके प्रभावों के लोगों, जो इससे प्रभावित लोग हैं उनकी सहायता करना। दोस्तों डाउन सिंड्रोम वाला जो व्यक्ति होता है उसमें अतिरिक्त गुणसूत्र होता है, एक अतिरिक्त गुणसूत्र होता है। और दोस्तों ये जो विकार है या जो डाउन सिंड्रोम है ये जन्म के समय ही विकार उत्पन्न होता है। जो डाउन सिंड्रोम वाला व्यक्ति होता है उसमें कुछ लक्षण दिखाई देते हैं। तो दोस्तों जो डाउन सिंड्रोम वाला व्यक्ति होगा उसका फ्लैट चेहरा होता होगा, छोटा सिर, छोटे कान होंगे, बादाम सेब की आंखें होंगी, उभरी हुई जीभ होगी, हाथों में लकीरें, सिर, कान और उंगलियां छोटी और चौड़ी होती हैं। तो ये कुछ लक्षण होते हैं डाउन सिंड्रोम वाले व्यक्ति में। तो दोस्तों इनसे प्रभावित यानी कि इस रोग से प्रभावित लोगों की सहायता करने के लिए और इसके बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए हर साल 21 मार्च को विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वीडब्ल्यूएफ के द्वारा जारी नवीनतम पुरुष एकल रैंकिंग में लक्ष्य सेन का रैंक क्या है? तो दोस्तों लक्ष्य सेन की जो रैंक है वो है 25। तो वीडब्ल्यूएफ के द्वारा अभी हाल ही में नवीनतम पुरुष एकल रैंकिंग में जो जारी की गई है उसमें जो लक्ष्य सेन है वो टॉप 20 से बाहर हो गए हैं और उनकी जो रैंकिंग है वो है 25। ठीक है, और लक्ष्य सेन याद रखिएगा ये किससे रिलेटेड है, बैडमिंटन से रिलेटेड खिलाड़ी हैं। तो ये वीडब्ल्यूएफ के द्वारा अभी हाल ही में बैडमिंटन की रैंकिंग जारी की गई है। तो लक्ष्य सेन जो है वो टॉप 20 से भी बाहर हो गए हैं। दोस्तों वह नवंबर 2022 में करियर की सर्वश्रेष्ठ रैंक पर पहुंचे थे, नंबर 6 पर पहुंच गए थे।
अगर हम बात करें एच एस प्रणय की, तो दोस्तों वो नौवें स्थान पर हैं। महिला एकल में पीवी सिंधु नौवें स्थान पर बनी हुई हैं, जबकि जो साइना नेहवाल है वो पांच स्थान नीचे खिसक करके बत्तीसवें स्थान पर पहुंच गई हैं। तो ये जो वीडब्ल्यूएफ के द्वारा अभी हाल ही में रैंकिंग जारी की गई है उसमें ये खिलाड़ियों की रैंकिंग है। दोस्तों बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की बात करें यानी वीडब्ल्यूएफ की बात करें तो इसकी स्थापना 1934 में हुई थी। इसका मुख्यालय कुआलालंपुर मलेशिया में है और इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं पॉल एरिक हायर लॉर्सन और इसमें जो सदस्य देश हैं वो हैं एक सौ चौरानबे। अगला क्वेश्चन है top ten Hurun global rich list 2023 में एकमात्र भारतीय कौन है? तो दोस्तों अभी हाल ही में हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट 2023 को जारी किया गया है और इसमें अगर हम टॉप टेन की बात करें तो टॉप टेन में केवल एक भारतीय हैं और उनका नाम है मुकेश अंबानी। क्या नाम है दोस्तों? Mukesh Ambani. Mukesh Ambani top ten Hurun global rich list 2023 में केवल एकमात्र भारतीय हैं और उनका नेटवर्थ बताया गया है बयासी अरब डॉलर। दोस्तों इस रैंकिंग में यानी टॉप टेन में वो नौवें नंबर पर हैं। अरबपतियों की संख्या में 2023 की अगर हम बात करें तो उसमें वो तीसरे स्थान पर हैं, यानी कि दुनिया में सबसे अधिक अरबपति की लिस्ट में भारत जो है वो तीसरे स्थान पर है। 2022 की तुलना में अगर हम बात करें तो अरबपतियों की संख्या में 8% की गिरावट आई है और उनकी कुल संपत्ति में 10% की कमी आई है। दोस्तों जो मुकेश अंबानी है उनसे पहले जो गौतम अदानी थे वो हुआ करते थे, लेकिन पिछले कुछ महीने में दोस्तों उन्हें भारी नुकसान उठाना पड़ा है, जिसके कारण अब उनकी जो रैंक है वो बहुत नीचे पहुंच गई है और मुकेश अंबानी जो है वो भारत में अब टॉप कर रहे हैं। इससे पहले गौतम अदानी टॉप कर रहे थे। दोस्तों इस लिस्ट में ये जो हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट जारी की गई है अभी हाल ही में, तो इसमें एलॉन मस्क जो है वो पहले स्थान पर हैं, जेफ बेजोस दूसरे स्थान पर हैं, बर्नार्ड अर्नाल्ट जो है वो तीसरे स्थान पर हैं, बिल गेट्स चौथे स्थान पर और वारेन बफेट जो है वो पांचवें स्थान पर हैं। तो ये टॉप फाइव ही आप नोट करिएगा। मुकेश अंबानी की रैंक याद रखिएगा, नौवीं रैंक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने ITU area office and innovation centre का उद्घाटन कहाँ किया है? तो इसका उद्घाटन किया है दिल्ली में। कहाँ किया है दोस्तों? दिल्ली में। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ITU area office and innovation centre का उद्घाटन किया है। आईटीयू का मतलब है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, ठीक है। तो इसका एक क्षेत्रीय कार्यालय जो है ये भारत में खोला गया है और दिल्ली में इसको खोला गया है। दोस्तों आईटीयू की बात करें तो यह सूचना और संचार प्रौद्योगिकी से संबंधित मामलों के लिए एक जिम्मेदार संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी है। इसकी स्थापना 17 मई 1865 को की गई थी। बहुत पुरानी संस्था है ये। इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके वर्तमान महासचिव कौन है? डोरेन वोगदॉन मार्टिन। तो ये पॉइंट भी आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, गणित के लिए एबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? देखिए एक पॉइंट और याद रखिएगा कि ये जो एबेल पुरस्कार है ये नोबेल पुरस्कार से अलग है। नोबेल पुरस्कार जो है वो छह क्षेत्रों में दिया जाता है। आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि नोबेल पुरस्कार किन किन क्षेत्रों में दिया जाता है। और दोस्तों एबेल पुरस्कार गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, नोबेल पुरस्कार जो है वो गणित के क्षेत्र में नहीं दिया जाता है, इतना याद रखिएगा। तो दोस्तों अभी हाल ही में लुइस कैफेरेली को एबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो अर्जेंटीना अमेरिकी हैं कौन? लुइस कैफेरेली। तो उन्हें गणित के लिए एबेल पुरस्कार के लिए चुना गया है, जो आंशिक अंतर समीकरण के विशेषज्ञ हैं। दोस्तों वो टेक्सास विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं। अगर हम बात करें एबेल पुरस्कार की, तो एबेल पुरस्कार हर साल नॉर्वे के राजा के द्वारा एक या एक से अधिक उत्कृष्ट गणितज्ञों को प्रदान किया जाता है। दोस्तों यह पहली बार 2003 में दिया गया था और यह जो पुरस्कार समारोह होता है ये ओस्लो विश्वविद्यालय में आयोजित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो एबेल पुरस्कार जो है वो गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, ये पॉइंट आपको नोट करना है। अगला क्वेश्चन है, सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है दोस्तों सर्जियो पेरेज ने। किसने जीता है? सर्जियो पेरेज ने। तो ये फार्मूला वन से रिलेटेड ग्रैंड प्रिक्स है और इसको सर्जियो पेरेज ने जीता है दोस्तों। और इनका संबंध किससे है? रेड बुल से है। कभी-कभी इस प्रकार के भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि सर्जियो पेरेज का संबंध किससे है, तो रेड बुल से है। इसमें पहले स्थान पर सर्जियो पेरेज, दूसरे स्थान पर मैक्स वेरस्टप्पन और फर्नांडो अलोंसो जो हैं वो तीसरे स्थान पर रहे हैं और जॉर्ज रसेल चौथे स्थान पर रहे हैं। तो दोस्तों सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स का खिताब किसने जीता है? सर्जियो पेरेज ने जीता है। लास्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। भारत का लिंगानुपात 2036 तक कितना हो सकता है? तो दोस्तों भारत का जो लिंगानुपात है वो नौ सौ बावन हो सकता है 2036 तक। ठीक है, तो भारत में महिला और पुरुष 2022 रिपोर्ट को अभी जारी किया गया है। तो इस रिपोर्ट के अनुसार भारत का जो लिंगानुपात है जो कि 2011 में 943 हुआ करता था, वो 2036 में बढ़ करके नौ सौ बावन हो जाएगा। तो इस रिपोर्ट में यह दावा किया गया है। इसके अलावा दोस्तों कुछ और आंकड़े बताए गए हैं। जन्म के समय लिंगानुपात 2017 से 19 में 904 था और अब बढ़कर 2018 से 20 में 907 हो गया है। विवाह के लिए जो औसत आयु 2017 में 22.1 वर्ष थी, अब 2020 में दोस्तों ये जो औसत आयु है विवाह के लिए वो 22.7 वर्ष हो गई है।
यहां पर दोस्तों लिंगानुपात की बात आई है, यानी सेक्स रेशियो की बात आई है, तो इसका मतलब होता है दोस्तों 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं। तो 2036 तक ऐसा आंकड़ा होगा दोस्तों कि 1000 पुरुषों पर नौ सौ बावन महिलाएं होंगी। तो इसी को बोला जाता है लिंगानुपात। तो ये सभी पॉइंट आप नोट करिएगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों अब हम कल के current affairs को भी रिवाइज करते हैं। विश्व जल दिवस 2023 कब मनाया गया है? तो ये 22 मार्च को मनाया गया है। सरबजोत सिंह ने आईएसएसएफ विश्व कप शूटिंग चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। बिहार राज्य का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को मनाया जाता है। जापान ने किस देश को जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया है? भारत को आमंत्रित किया है। भारत और 23 अफ्रीकी देशों के बीच एफएनडेक्स सैन्य अभ्यास कहां शुरू हुआ है? तो पुणे में शुरू हुआ है। एस डब्ल्यू ए ए 2023 में विश्व का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट का खिताब किसे मिला है? सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट को। हाल ही में मतुआ मेला किस राज्य में आयोजित किया गया है? पश्चिम बंगाल में। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मिसेज इंडिया 2023 किसे चुना गया है? ज्योति अरोड़ा को चुना गया है। किस ग्रह पर वैज्ञानिकों के द्वारा सक्रिय ज्वालामुखी की खोज की गई है? तो शुक्र ग्रह पर अभी हाल ही में सक्रिय ज्वालामुखी की खोज की गई है। किस राज्य ने स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित किया है, यानी राइट टू हेल्थ अभी पारित किया है किस राज्य ने? राजस्थान ने। तो दोस्तों ये थे कल के current affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। चलिए आज के जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करते हैं। तो आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम डिस्कस कर रहे हैं भारत के प्रमुख महोत्सव और त्योहार। तो सरहुल त्योहार झारखंड में मनाया जाता है। गुड़ी पर्व और खंडोबा महोत्सव जो है ये महाराष्ट्र में मनाया जाता है। बांचुआ महोत्सव, बिहू पर्व असम में मनाया जाता है। ट्यूलिप फेस्टिवल जम्मू कश्मीर में, गणगौर महोत्सव राजस्थान में, उत्तरायण और रण महोत्सव गुजरात में, हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में, पोंगल त्योहार और जलीकट्टू तमिलनाडु में, हरेली त्योहार छत्तीसगढ़ में, सिकारा महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। तो दोस्तों ये थे भारत के प्रमुख महोत्सव और त्योहार, इनको आप नोट कर लीजिएगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। रायबरेली में किसके नाम पर हॉकी स्टेडियम बनाया गया है? सविता पुनिया, दीपा कर्माकर, रानी रामपाल या दीपिका कुमारी? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और दोस्तों अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, इसके अलावा शेयर भी करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।